जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आप में से मैं बता दूं पंचानवे प्रतिशत छात्र जो है एक ही गलती कर रहे हैं और उस गलती पे फोकस जल्दी आपका नहीं जा रहा है। कारण क्या है? क्योंकि आपको उसी तरह से उसी सांचे में ढाल दिया गया है कि आप अपनी गलती को देख ही नहीं पा रहे हैं। तो जब मैं खुद एग्ज़ाम की तैयारी करता था, या आज भी मैं बता दूं आपको, आप क्या गलती कर रहे हैं कि आपने किसी व्यक्ति का कोर्स लिया, एक्स वाई जेड नाम का कोई संस्था है, क्या एक्स वाई जेड नाम का कोई कोचिंग संस्था है, आपने उसका क्या किया, कोर्स खरीदा। अब आप क्या करते हैं, एक्स वाई जेड के ऐप पे आप क्या करते हैं, टेस्ट देते हैं। तो इससे क्या होता है, आप एक्स वाई जेड का कोर्स खरीदा और एक्स वाई जेड जो है Full Mock Test provide करते हैं। क्या सिर्फ जो है एक Full Mock Test आपको प्रोवाइड करते हैं। तो Full Mock Test जब आप करते हैं तो आपका स्कोर लाजमी है कि अच्छा आएगा ही आएगा। और इन्हीं के द्वारा पढ़ाए गए प्रश्न रहते हैं, तो वो ऐसे ही प्रश्नों को रखते हैं अपने टेस्ट में, जिससे उनका जो बच्चा रहे मोटिवेट रहे और उनके नंबर अधिक आए। लेकिन तैयारी का सही तरीका क्या होता है उसके बारे में मैं बात करूं तो मैं कैसे करता था, क्या कोर्स तो मैं वैसे मैं ये नहीं कहूँगा नहीं लिया, ठीक है, मैं बता दूंगा जो भी सही रहेगा। मैंने एक व्यक्ति का साइंस का कोर्स लिया था, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, पाँच सौ रुपये मैंने लगाए और ईमानदारी से कहूँ तो एक दिन सिर्फ मैं पढ़ा, पहला दिन पढ़ा, मुझे नहीं सही लगा। फिर मैंने मैं यूट्यूब पे गया और अड्डा टू फोर सेवन पे ज्ञान प्रकाश झा सर का, आप क्या है ना, मतलब अपने समय की वैल्यू नहीं दे रहे हो। आपके दिमाग में चल रहा है कि मैंने कहीं पर सौ रुपया पेड कर दिया ना, तो अब सोचते हो उस सौ रुपया को कवर करने के लिए अपना बेशकीमती समय गंवाने लगते हो उस कंटेंट के पीछे, जो रद्दी सा कंटेंट है, जो ऐप में लुभावने वादे करके बेचे जा रहे हैं, आप उस रद्दी से कंटेंट के पीछे अपना बेशकीमती समय गंवाते जाते हो। लेकिन मैं ऐसा नहीं करता हूं। मैंने पाँच सौ का कोर्स लिया, नहीं पसंद आया, पहला दिन के बाद नहीं देखा मैंने। ये ज़रूरी नहीं है कि हमने अगर रुपया पेड किया है और खाना खराब है या मतलब कुछ उसमें कमियां हैं तो आप ज़बरदस्ती पेट भर लो और अपने आप को बीमार कर लो। अगर आप बताओ खाना आपने खरीदा और उसमें कुछ कमियां हैं तो क्या आप उस खाने को खा के अपना पेट खराब करना चाहोगे? नहीं। उसी तरह से जब आप कोई कंटेंट भले ही परचेज कर लेते हैं, मत ऐसा करिए, ये आपकी तैयारी को, आपके सिलेक्शन को रोक देगा।
आप सोचिए, अगर आप इस यूपी पुलिस भर्ती में हो जाते तो कितना फायदा होता, आपको हर महीने तीस पैंतीस हजार सैलरी मिलती, उससे आप कितना कोर्स खरीद सकते हो, बहुत कोर्स खरीद सकते हो। लेकिन आपने क्या किया, फ्री के चक्कर में सिर्फ एक्स वाई जेड का कोर्स लिया, कम पैसे के चक्कर में आपने एक्स वाई जेड का कोर्स लिया और फ्री के चक्कर में सिर्फ एक्स वाई जेड का मॉक टेस्ट अटेम्प्ट किया। आपने कभी आपको रियल कमियां आपकी पता ही नहीं चली। आपको वास्तविक रूप से, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हर बच्चे के साथ ऐसा हुआ है, लेकिन मुझे अनुमानता लगता है कि हर पंचानवे परसेंट बच्चे के साथ यही हुआ है लगभग। तो मैं क्या बताने वाला हूं आपको, करना क्या चाहिए। जैसे मैं आपको क्या पढ़ाया, भारत का संवैधानिक विकास पढ़ाया। पॉलिटी में क्या पढ़ाया, पहला चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया भारत का संवैधानिक विकास। अब कई बच्चे कहेंगे कि सर आप टेस्ट बनाइए, तो भाई मैं जब टेस्ट बनाऊंगा तो मेरा जो मेंटेलिटी रहेगा, मेरा ये रहेगा कि मैं जो पढ़ाया हूं उसी में से बच्चे को क्वेश्चन दूं। मेरा मेंटेलिटी कभी ये नहीं कहेगा कि मैं बच्चे को आउट ऑफ द सिलेबस, यानी मैंने जो कंटेंट प्रोवाइड किया है उसके बाहर का क्वेश्चन मैं बच्चे को टेस्ट में पूछूं। अब इस स्थिति में क्या होगा, एक साधारण सा भी बच्चा बहुत अच्छा स्कोर करेगा और वह एक मतलब दिखावा वाली दुनिया में रहेगा कि अरे भाई मेरा स्कोर तो बहुत अच्छा आ रहा है, और वही बच्चा एग्जाम में जब थोड़ा सा अलग क्वेश्चन देखेगा तो उसका टाई टाई फिश नील बटे सन्नाटा। तो इस वजह से मैं कहता हूं मैंने आपको पॉलिटी पढ़ा दिया है। अब आप पहला चैप्टर मैंने पढ़ा दिया भारत का संवैधानिक विकास, जो जो टॉपिक मैंने पढ़ा दिए आप स्वतंत्र हो, ठीक है। आपको मैंने स्वतंत्र छोड़ दिया रविवार के दिन। आप प्रीवियस ईयर उठाओ UPSI का 2017 का, 2021 का, 2011 का, और टेक्स्ट बुक। भाई देखो, अगर आप चाहते हो कि मेरा सिलेक्शन दो साल बाद तीन साल बाद हो, मैं फ्री का पढ़ूंगा, तो वो आपकी मर्जी है, ठीक है। आप मुझे देखने आए हो ना, फ्री में नहीं देख रहे हो। ये मेंटेलिटी पहले बदल दो, मानसिकता अगर नहीं बदलोगे तो मैं बता रहा हूं आप ऐसे ही अपना समय की कीमत जब तक नहीं समझोगे भाई, जल्दी कुछ नहीं होने वाला है। मैं कभी भी आपकी तरह या किसी और की तरह घंटा देख के बारह घंटा, चौदह घंटा, दस घंटा लाइब्रेरी नहीं गया जीवन में। लाइब्रेरी मतलब आज तक गया भी हूं तो किसी दोस्त से मिलने के लिए, जैसे ही कानपुर में जाके मैं पहली बार लाइब्रेरी में गया, रियल बता रहा हूँ।
मुझे वो इन्वायरमेंट नहीं मिला, तब भी आज तक मैंने कम से कम छः सात एग्जाम, वो भी अलग अलग फील्ड के एग्जाम, एसएससी सीपीओ का एग्जाम दो बार, आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम दो बार, साइकोलॉजी टेस्ट, उसके बाद UPSI एक बार, बीएसएफ का रेडियो ऑपरेटर ऑल इंडिया 45 रैंक था मेरा 2011 में, उसके बाद एसएसबी का टेलीकॉम रैंक और सीआईएसएफ में सिलेक्शन लिया मैंने 2012 में। तो मुझे कभी लाइब्रेरी जाने का या कहीं और जाने का मौका नहीं मिला, ना ही घंटा देख के पढ़ने का मौका मिला कि मैं घंटा देख के पढ़ूं। मुझे कम समय मिलता था, उस कम समय में कैसे मैं ज़्यादा गेन करूं, मेरा ए, क्योंकि मुझे अपने समय की वैल्यू पता होती थी। जिस दिन आप समय की वैल्यू जान जाओगे ना, उस दिन आपका सिलेक्शन का पहला कदम की ओर आप बढ़ जाओगे। लेकिन आप सोचोगे कि जहां मैं फ्री मिल रहा है वहीं पे बस रहूं। आप देखो कंटेंट फ्री में अच्छा है कि नहीं है, कंटेंट पे काम करो। एनटीपीसी का जो मैं बता रहा हूं आपको, ज्ञान प्रकाश झा सर का क्लास 180 क्लास हैं लगभग, बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के 180 क्लास का वीडियो मैं बता दूं। मैं ड्यूटी करने के बाद आता था, पाँच पाँच छः छः घंटे मैं उनके, मतलब मेरा टारगेट रहता था चार से पाँच वीडियो का नोट्स मैं पर डे बना दूं, और मैंने 35 दिन में 35 दिन में उनके तीनों सब्जेक्ट के नोट्स बनाए एनटीपीसी एग्जाम के लिए। अब कोई बच्चा सोचेगा यार वो तो फ्री में पड़ा है, क्या उसकी वैल्यू है। यही मानसिकता आप लोगों का भविष्य खराब कर रही है। आपको ये दिखाया जा रहा है कि अगर जो है मतलब आप हमारा कोर्स खरीदेंगे तभी सेलेक्ट होंगे, ऐसा एकदम बिल्कुल नहीं। आप सही तरीके से जब चीज़ों को पकड़ेंगे, ये ज़रूरी नहीं है कि कोर्स में जो चीज़ें हैं वो बहुत शानदार हों और यूट्यूब पे जो चीज़ें हैं वो ना हो। और फ्री में टेस्ट मिल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो टेस्ट आप वो टेस्ट दीजिए, लेकिन आप जिस प्लेटफॉर्म पर पढ़ रहे हैं सेम प्लेटफॉर्म पर टेस्ट देंगे तो अपना आकलन नहीं कर पाएंगे। अगर आप अपना आकलन ईमानदारी से करना चाहते हैं, अगर आपके अंदर ऑनेस्टी है, यानी आप चाहते हैं कि अपने कैरियर के प्रति मैं ईमानदार रहूं, तो आप अपना आकलन संडे को जरूर किया करिए कि मैंने ये जो समय दिया Monday to Friday, Monday to Saturday, वो मेरा प्रॉफिटेबल है या कि मैं बस अपने आप को गुमराह कर रहा हूं, अपने माता-पिता को गुमराह कर रहा हूं। तो आइए देखिए, पॉलिटी के लिए मैंने बता दिया, आप फ्रीडम है टेक्स्ट बुक पे पहला चैप्टर जो मैंने पढ़ाया है उसमें अब जो जो एग्जाम एसएससी जीडी का चैप-, मतलब चैप्टर वाइज टेस्ट देख लो, या कोई भी एग्जाम का, सीपीओ का, एसएससी सीजीएल का, रेलवे का, UPSI का, यूपी ट्रिपल एस सी पेट का, कोई भी एग्जाम का जाके पहला चैप्टर जो मैंने जितना तक पढ़ाया है उतने तक के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो और अपना आकलन करो कि सर ने क्या सही पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है। बाकी और भी कोई प्लेटफॉर्म हो जहां पे सेक्शनल वाइज टेस्ट मिले। मैं कहना क्या चाहता हूं, जब हम जिम जाते हैं तो हम हर एक पार्ट पे काम करते हैं। जैसे हमको अगर ये नकल अपना मजबूत करना है, नकल तो इस पे फोकस करते हैं पंचिंग द्वारा, या और भी तरीका हो गया। अगर हमको इसको मजबूत करना है तो इस पे काम करते हैं। उसी तरह एग्जाम, हम एग्जाम में सफलता जो मिलेगी हमारा, ठीक है, एग्जाम में जो सफलता मिलेगी, एक ही दिन आप पूरी बॉडी पे काम कर देंगे, हर एक चीज पे काम कर देंगे तो नहीं मिलेगी। पहले हमें बेसिक चीजों पे जो हम पढ़ते जा रहे हैं धीरे धीरे उनका आकलन करते जाएंगे, हर संडे को देखते जाएंगे। हमारा ग्राफ इस तरह से होना चाहिए, हम हमेशा इस तरह से होना चाहिए, ठीक है। अब बारी आ जाती है मूल विधि का। तो मूल विधि मेरे क्लास के बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2017 का भी कर लेना, 21 का भी कर लेना, ठीक है, अपना आकलन करना। बाकी और कोई प्लेटफॉर्म पे टेस्ट करा रहे हो तो उनका टेस्ट जाके देखना। मुझे उम्मीद है आप बेहतर प्रदर्शन करेंगे, शानदार प्रदर्शन करेंगे। लेकिन मैं ही मूल विधि पढ़ाऊंगा, मैं ही मूल विधि का टेस्ट लूंगा, तब आप अपना आकलन सही से नहीं कर पाएंगे, आप धोखे में रहेंगे हमेशा। अब आती है बारी मैथ की। मैथ रीजनिंग पे कैसे काम करें, तो आप, आपने डिवाइड कर रखा है, अपनी मानसिकता को बना रखा है कि NTPC बहुत अलग है, SSC GD बहुत अलग है, यूपीपी बहुत अलग है, UPSI बहुत अलग है, एसएससी सीएचएसएल बहुत अलग है, सीजीएल ग्रुप डी बहुत अलग है। देखो, बेसिक चीजें लगभग हर जगह, कुछ बेसिक क्वेश्चन हर जगह पूछे जाते हैं और अधिकतर बेसिक क्वेश्चन में जो बच्चा गलती करता है उसी का सिलेक्शन रुक जाता है। तो मैं ये कहूंगा कि ऑनलाइन एग्जाम का जमाना है, किस कंपनी को टेंडर मिलेगा ये भगवान ही जानते हैं, बाकी कोई जानता नहीं है। तो आप एग्जाम की मानसिकता से खेलिए। एग्जाम, एग्जाम जो होता है किसी को पता नहीं होता है। आपने देखा उत्तर प्रदेश पुलिस दो हज़ार सत-, फरवरी में जब एग्जाम हुआ 17-18 फरवरी को, मानसिक अभिरुचि के भर भर 13 क्वेश्चन आए और जब दोबारा एग्जाम हुआ उन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ने क्या किया, आपको खूब मानसिक अभिरुचि, मैराथन, ये वो दुनिया भर के, मतलब 150 क्वेश्चन में से 137 क्वेश्चन पे आपका छोड़ के 13 क्वेश्चन पे दबा के फोकस, दबा के उन्हीं 13 क्वेश्चन से ऐसा लगा कि यही 13 क्वेश्चन ही जो हैं सिलेक्शन आपका करा देंगे। और उसका नतीजा क्या रहा, जब एग्जाम में पैटर्न बदला आपको बहुत लॉस हुआ।
तो अगर आप पहले से ही हर पैटर्न के लिए तैयार रहेंगे तो एग्जाम में आपका लॉस होने का तो चांस ही नहीं उठता है। मैं इस बात को दावे के साथ कहता हूँ, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस जो है एक साल दो साल नहीं, मैं 2010 से कंपटीशन के फील्ड में हूँ, तो लगभग मुझे 14-15 साल होने को है। और हर एक फील्ड का एग्ज़ाम का जो मैं कह रहा हूँ अनुभव है, और जो एग्ज़ाम का अनुभव है उसको मैं बताता हूँ। अगर मुझसे कोई इतर एग्ज़ाम पूछता है तो मैं क्लियर बोल देता हूँ। बिहार पुलिस का कोई पूछता है भैया मैंने आज तक बिहार पुलिस का पेपर नहीं देखा तो मैं क्या बताऊँगा, बिहार एसआई का मैंने आज तक पेपर नहीं देखा तो मैं क्या बताऊँगा। कभी बच्चा पूछ भी देता है तो मैं उसको अपनी सच्चाई बयां कर देता हूँ कि भाई मुझे नो आइडिया, नहीं पता है। तो आप उसी सच्चाई से अपना आकलन करना सीखिए। कुछ अगर आप, आप हैं वही जो है क्या करेंगे, जाके लाइब्रेरी 1000 में ज्वाइन कर लेंगे, लेकिन जब टेक्स्ट बुक पे जहां आपको बहुत फायदा मिल सकता है, आप मैं कहीं पे भी आपको इसका लिंक नहीं दूंगा, आप खुद अपने दोस्तों का लिंक यूज करिए या जिसका, ताकि उस दोस्त को प्रॉफिट हो सके, ठीक है। नहीं तो इससे क्या होगा, एक मैसेज जाएगा कि इनको जो है कुछ कमीशन मिल रहा है इस लिंक से, इस वजह से ये इसका प्रचार कर रहे हैं। तो मैं इस पक्ष में कभी नहीं भी नहीं रहता हूं कि अगर जिस चीज़ को ईमानदारी से मैं बताऊं उसका कोई प्रॉफिट और ना मैं लूं, ठीक है। तो इस तरह से मैथ और रीजनिंग करिए, इनके आप सेक्शनल टेस्ट दीजिए, जो जो चैप्टर हम लोग मंडे से करते जाएंगे आप उनका सेक्शनल टेस्ट दीजिएगा। मैं आपको स्वतंत्र छोड़ दूंगा कि जाओ अब आप मैदान फतह करो संडे को, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत। आप आकलन अपना खुद सही करना, ईमानदारी से करना सीख जाइए, नहीं तो दो साल की सैलरी जोड़ लीजिए। अब यूपी पुलिस का दो साल का सैलरी आप जोड़ लो, अगर आप सही गाइडेंस में सही रास्ते पर चले होते तो आपका भी स्कोर अच्छा रहता और आप भी सेलेक्टेड लोगों की लिस्ट में रहते, ठीक है। और आप तीस हजार रुपये भी जो जोड़ेंगे दो साल का तो आपका हो जाता है तेरह महीने सैलरी मिलती है, तेरह तिया उनतालीस, लगभग चार आठ लाख रुपए, ठीक है। और आप सीनियरिटी में पीछे तो होंगे ही होंगे इन साठ हजार लोगों से। तो ये सब चीज़ों का नुकसान जो है आपको कम, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो नहीं बताएंगी, ना ही वो दिखाएंगी आपको, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा दोस्तों, आप सही तरीके से आकलन करिए ताकि एग्ज़ाम में आपको ऐसा ना फील हो कि मैं बहुत मायूस हो गया, बहुत दुखी हो गया। जय हिंद, जय भारत।